आईपेल 2022 का प्लेओफ खेलने के लिए चार टीमें मिल चुकी हैं इस सीजन गुज़राट टाइटन्स, राजस्थान रोयल्स, लखनो सूपर जाइंट्स और रोयल चैलेंजर्स बैंगलॉर के बीच प्लेओफ की जंग होगी मगर इस प्लेओफ में अगर बारिश परिशानी डालती है तो मुकाबलों का हल कैसे निकलेगा? चलिए आपको बताते हैं प्लेओफ के मैचों में अगर मौसम बाधार डालता है तो फिर मैचों का रिजल्ट सूपर ओवर के जरीए निकाला जाएगा अगर सूपर ओवर भी टाई होता है तो एक और सूपर ओवर का आयूजन होगा ये नियम आईपेल 2022 के क्वालिफायर और एलिमिनेटर मैचों में ही नहीं बलकि फाइनल मैच के लिए भी बनाया गया है वहीं अगर सूपर ओवर भी नहीं खेला जा सकता तो फिर लीग स्टेज के पॉइंट्स टेबल में ज़्यादा पॉइंट्स वाली टीम को विजयताम आना जाएगा दरसल कोलकाता के इडिन गार्डन्स में बारिश की संभावना को देखते हुए ये नियम बनाये गए हैं इसके लावख हराब मौसम के चलते मैच को देड़ से शुरू करने का ऑप्शन भी रखा गया है यानि जो मैच शाम को 7.30 बजे से शुरू होते थे वो रात 9.40 मिनट तक भी शुरू हो सकते हैं वहीं फाइनल मैच के लिए इस समय को रात के 10.10 मिनट तक बढ़ा दिया गया है अगर मैच इस समय भी शुरू नहीं हो पाता है तो समय के साथ साथ ओवरों की संख्या को कम किया जाएगा और 5-5 ओवर का मैच रात को साड़े 12 बजे से भी शुरू किया जा सकता है हाला कि फाइनल मैच के लिए 30 मई को रिजर्व डे के रूप में रखा गया है अगर फाइनल 29 मई से शुरू होता है यानि कम से कम एक बॉल भी इस दिन फैंकी जाती है लेकिन उस दिन खेल खत्म नहीं हो पाता तो मैच को रिजर्व डे पर पूरा किया जाएगा मैच उसी पॉइंट जहां वो पिछले दिन रुका था वहीं से आगे खेला जाएगा ये सुविधा सिर्फ फाइनल मैच के लिए है क्वालिफायर और एलिमिनेटर के लिए रिजर्व डे नहीं रखा गया है के लिए है झाल झाल YOU